नमस्कार दोस्तों, यूपी पुलिस लाइव में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे गोल्डेन गर्न के बारे में यानी हीमा दास 19 दिन में 5 गोल्डेन मेडल लाने वाले हीमा दास ने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया है जी हाँ, असम की रहने वाले हीमा दास ने वर्ल्ड अंडर 20 चैंपियंशीब 2018 में फिल्लैंड में स्वाड पदक जीत कर रातो राज सुर्खियों में आ गई थी हीमा दास ने 400 मीटर की दोड इस परधा में 9.46 सिकेंड का समय निकाल कर स्वाड पदक जीता था हीमा दास ने ऐसा ही प्रधर्शन जकारता में हुए 88 एसियन गेम्स में भी जारी रखा 2019 में उन्ने ने 19 दिने 5 गोंडन मेडल जीत कर पूरे देश का नाम दुनिया में रोशन कर दिया हीमा दास का जन नव जनवरी 2000 को असमराज के नागाओं जीलो के डिंग में हुआ था हीमा एक दलित परिवार से हैं हीमा के पिता का नाम रोजीत दास है वो खेती का काम करते हैं हीमा की माटा का नाम जोमाली दास है वो एक ग्रिहरी है उनके घर में कुल 16 सदस्य है घर की आर्थिक इस्तिती ऐसी थी कि बस अपने खाने पीने की विवस्ता हो जाती थी परिवार में हिमा और उनके माता-पिता के अलावां पांच भाई और बहन है नौगाओं में अक्सर बार के हालत बन जाते हैं वह जगह बहुत ही अधिक विख्सित नहीं है जब हिमा गाओं में रहती थी तो बार की वज़े से कई-कई दिन प्रैक्टिस नहीं कर पाती थी क्योंकि जिस खेत या मैदान में वह दोड की तयारी करती थी बार में वह पानी से लबालब हो जाता था जब वर्स 2017 में हिमा राजधाने गुवाहाटी में एक कैम में हिस्सा लेने आई थी तब उन पर नीपूर दास की नजर उन पर पड़ी जिसके बाद नीपूर ने ही हिमा को एटलेट के गोड सिखाए नीपूर उनके बारे में बताते हैं वह जन्वरी का महीना था में उनके माता-पिता से मिलने गए और उनसे कहा कि वह हिमा को बेतर कोचिंग के लिए गुवाहाटी भेज दे हिमा के माता-पिता गुवाटी में उनके राने का खर्च नहीं उठा सकते थे इस मुश्किल इस्तिति में नीपूर ने ही एक रास्ता निकाला वे बताते हैं मैंने हिमा के माता-पिता से बात-चीत की और उनने कहा कि हिमा के गुवाटी में राने का खर्च मैं खुद उठाओंगा बस आप उसे बाहर आने की मंजूरी दे दे इसके बाद वे हिमा को बाहर भेजने के लिए तयार हो गए शुरुवात में हिमा को फुटबाल खेलने का सौक था वे अपने गाउं या जिले के आसपा छोटे मोटे फुटबाल मैच खेल कर सौव दो सो रुपए जीत लेती थी फुटबाल में खुब दोड़ना पड़ता था इसी वज़े से हिमा का इस्टैमिना अच्छा बनता रहा जिस वज़े से वह ट्रैक पर भी बेतर काम करने में काम्याब रही कोच निपुरदास ने हिमा को फुटबाल से एतलेटिक्स में आने के लिए तयार किया तो शुरुवात में 200 मीटर की तयारी करवाई लेकिन बाद में उनने असास हुआ कि वे 400 मीटर से अधिक काम्याब रहेंगी रेस के शुरुवाती 35 सिकेंड तक हिमा सिर्फ 3 में भी नहीं थी सायद ही किसी ने उनने फ्रीलेंड के ट्रैक पर लायू दरते हुए देखा होगा लेकिन एक सक्स थे जिनने हिमा की इस रेस का बेसबरी से इंतजार था वे थे उनके कोच निपूरदास हिमा के यूँ अंतिम वक्त में रफ्तार पढ़ने पर निपूरदास कहते हैं रेस में जब आखरी 100 मीटर तक हिमा चोथे अस्थान पर थी तो मुझे अकीन हो गया था कि वह इस गोल्ड को ले आएगी मैं उसकी तकनीक को जानता हूँ वह सुरुवाद में थोड़ी धीमी रहती है और अपनी पूरी उर्जा अंतिम 100 मीटर में लगा देती है यही उसकी खासियत है निपूर कहते हैं हिमा को ट्रेक के करव पर थोड़ी समस्या होती है यह बहुत हलकी सी दिक्कत है यही वज़ा है कि सुरुवाद में वह पीछे रहती है लेकिन जब ट्रेक सीधा हो जाता है तो वह तेजी से रिकवर करते हुए आगे निकल जाती थी 18 वरसी हिमा ने IAAF 200 Under 20 Championship पे स्वण पदक जीत कर इतिहास रचा था पुरे देश को ACI खेलों में भी उनका स्वण पदक की उमीद थी और वह उनकी दावेदार भी थी लेकिन सेमी फाइलन में उनके फाउल होने के कारण भारत के पदक जीतने की उमीदों को जड़का लगा था और हिमा को इस प्रती स्फर्दा में रजक पदक के सांस संतोस करना पड़ा था फाइनल रेस में उन्होंने 50.79 सेकेंड के समय निकाला था उसमें हिमा ने सांदार दवर लगाई थी हिमा दास ने 2019 में पोल लाइन में आयूजी थोरे प्रतियोगिता के 200 पदक हासिल किये या दोनों पदक उन्हें 200 मीटर की रेस में प्राप्त हुए हिमा को पाला पदक दो जुलाई को पोजनान एटलेटिक्स ग्राउंड फ्रिक्स में 200 मीटर रेस 23.65 सेकेंड में पूरी की जबकि दूसरा साथ जुलाई को कंटो एटलेटिक्स मीटर में 200 मीटर रेस को 23.97 सेकेंड में पूरा कर दीता पोलेंड में जिस तरह का परदर्शन हीमा ने किया था उसी तरह का परदर्शन उन्होंने चेक रिपब्लिक में किया इसके साथ ही उन्होंने मात्र 19 दिन में 500 पदक जीत कर इतिहास रज़ दिया जिसमें दो पदक उन्हों ने पोलाइंड में और तीन पदक चेक रिपब्लिक में हासिक लिए हीमा ने कलादनो एथलेटिक्स मीट और ताबोर एथलेटिक्स मीट की 200 मीटर की स्रेडी में और नवे मेश्टो नाट मेट्रूजी ग्राफवी में 400 मीटर की स्रेणी में स्वर्ड पदक हासिल किया ये हैं 19 दिन में 5 पदक जीतने वाले पाला स्वर्ड पदक 2 जुलाई पोलेंड में पोजनान एथलेटिक्स ग्राण फिक्स में 200 मीटर रेस 23.55 सेकेंड में पूरी कर जीता दूसरा स्वर्ड पदक 7 जुलाई पोलेंड के कुनोटो एथलेटिक्स मीट में 200 मीटर रेस को 23.97 सेकेंड में पूरा किया तीसरा सोड़ पतक 13 जुलाई चेक रिपब्लिक में कलाद्जिनो एथलेटिक स्मीट में 200 मीटर रेस 23.43 सेकेंड में पूरी की चोथा सोड़ पतक 17 जुलाई चेक रिपब्लिक में तामोर एथलेटिक स्मीट में 200 मीटर रेस 23.25 सेकेंड में जीती थी 55 पदक 20 जुलाई 9 मेश्टो नार्ट मेटू जी ग्रापी में हीमा ने 400 मीटर की रेस 52.9 सिकेंड में पूरी करके जीती हीमा से जुड़े कुछ खास तत्य है हीमा का निकनेम डिंग एकप्रेस है हीमा ट्रेक एंड फेल्ड खेलती है उनके कोच का नाम निपोन दास है बेश्ट परफॉर्मस 4 मीटर 50.89 एसी एसी एन गेम्स 2018 जकारता का है और 100 मीटर 11.44 सिकेंड में है और 200 मीटर 23.10 सिकेंड में है तो दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंड बॉक्स के माध्यन से जरूर बताईएगा और यदि आप हमारे इस वीडियो पर नए हैं तो हमारे चैनल यूपी पुलिस लाइक को सब्क्राइब जरूर कर ले तब तक अगले वीडियो के लिए धन्यवाद